Studies ki maane toh 2024 यानी कि अगले 2 साल में 134,000 naye jobs create hone waale hain Android development की field में। इसका सीधा मतलब है कि इस field में स्कोप और पे दोनों ही काफी गुना मल्टीप्लाई होता जा रहा है। ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप इस field में interested हैं तो जल्द से जल्द अपनी skills strong करें और work करना start करें। इसलिए हम आज का ये वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम इंपॉर्टेंट skills के साथ साथ 3 free courses भी शेयर करेंगे जिनकी हेल्प से आप हाई क्वालिटी कंटेंट सीख सकते हैं। माना कि यहाँ कंपटीशन बढ़ रहा है, पर जितना जल्दी आप एंटर करेंगे आपके लिए कंपटीशन बीट करना उतना इजी हो जाएगा। और इसी प्रोसेस को आपके लिए स्पीड अप करने के लिए हमने ये सिस्टमैटिक और इंफॉर्मेटिव वीडियो क्रिएट किया है। हम आपको ये जानने में हेल्प करेंगे कि आप अपनी जर्नी को कैसे स्टार्ट करें और कौन सी चॉइसेस बेटर हैं। नॉट जस्ट दैट, सही डायरेक्शन में जाने के लिए आपको कौन सी skills सीखनी है, कैसे सीखनी है और कहां से आप फ्री में इन्हें सीख सकते हैं, ये सब Information भी कवर की है। सो मेक श्योर कि आप हमारा पूरा वीडियो देखें और जल्दी से अपनी लर्निंग शुरू करें। Now without any further delay let's get started with our video. Roadmap to Android development tools. दोस्तों ये सबसे एसेंशियल होता है। Android development की फाउंडेशन आप यहीं से सेट करते हैं। मतलब इवन if आप इस फील्ड के बारे में कुछ नहीं जानते, आपको अपना टूल चूज करना और उसे सीखना होगा। यही आपके Android Developer बनने के लिए फर्स्ट स्टेप है। अब आपके पास काफी सारे ऑप्शंस होंगे जैसे Java, Kotlin, React Native, Flutter and many more. लेकिन हम आपको बताएंगे कि एक्सपर्ट रिकमेंडेड और बिगनर फ्रेंडली टूल कौन सा है। देखिए, वैसे तो आप किसी एक टूल को सीखकर बाद में रिक्वायरमेंट के हिसाब से दूसरे टूल्स भी सीख सकते हैं, लेकिन जब बात आती है फर्स्ट चॉइस की तो मोस्टली जावा और कॉटलिन प्रेफर किया जाता है। इन दोनों में से जावा उनके लिए सूटेबल है जिन्हें प्रोग्रामिंग या Android development का कोई प्रायर नॉलेज नहीं है। मतलब अगर आप कंप्लीटली न्यू हैं तो जावा बेटर चॉइस होगी। आप इसके नॉलेज से सीखना और प्रोजेक्ट्स बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। लेटर आप दूसरे टूल्स सीख सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर नीड। अगर आपको ऑलरेडी थोड़ा नॉलेज है या आपने अपने कॉलेज में जावा या सिमिलर कोई टूल के बारे में सीखा है तो आपको कॉटलिन चूज करनी चाहिए। कॉटलिन रिसेंट टाइम्स में सबसे पॉपुलर टूल है। बड़ी बड़ी कंपनीज भी जावा से कॉटलिन पर शिफ्ट कर रही हैं। द रीजन इज कि कॉटलिन को एंड्रॉइड के लिए ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया गया है। अब बात आती है नेटिव और हाइब्रिड टूल्स की। नेटिव का मतलब कि आप सिर्फ एंड्रॉइड प्लेटफॉर्म्स के लिए एप्स क्रिएट कर सकते हैं। जावा और कॉटलिन नेटिव टूल्स हैं, लेकिन अगर आप एंड्रॉइड एंड आईओएस दोनों या दूसरे प्लेटफॉर्म्स के लिए बनाना चाहते हैं तो हाइब्रिड Android development यूज में आता है। उसके लिए फ्लटर और रिएक्ट नेटिव जैसे टूल्स रेकमेंड किए जाते हैं। फॉर स्टार्टर्स आप जावा या कॉटलिन सीखकर काम स्टार्ट कर सकते हैं। लेटर आप हाइब्रिड टूल्स लर्न कर सकते हैं जिसके लिए Flutter best and most recommended है।
XML XML की हेल्प से हम अपने आप का लेआउट और डिजाइन सब कुछ डिसाइड करते हैं। बेसिकली XML से हम अपना डिजाइन क्रिएट करते हैं और उसे इम्प्लीमेंट करने के लिए जावा या कॉटलिन में लॉजिक लिखा जाता है। जैसे कहाँ क्लिक करके हम कौन सा एक्शन करेंगे, स्वाइप, डबल टैप एक्सेट्रा सारा कुछ वो सब जावा में लिखा जाता है। सो बेसिकली हमारा ऐप कैसा दिखेगा, लेआउट एंड डिजाइन कैसी होगी और कहाँ से क्या एक्शन होगा, ये सब कुछ XML और जावा या कॉटलिन की हेल्प से हम कर सकते हैं। सो XML का नॉलेज होना भी Android development के लिए काफी जरूरी है। इसके अलावा कुछ एप्लीकेशंस एंड सॉफ्टवेयर्स हैं जिन्हें सीखना होता है एक ऐप डेवलप करने के लिए, बट बेसिक रिक्वायरमेंट्स में हमें टूल और XML आना चाहिए। What things do you need? अब बात करते हैं उन सब चीजों की जो हमारे पास होनी चाहिए। नंबर वन, फर्स्टली फोर जीबी से ज्यादा रैम आपके पास लैपटॉप या पीसी में होनी चाहिए। अगर एट जीबी या सिक्सटीन जीबी है तो it's even better. Number two, फिर आपको चाहिए होगा एक एंड्रॉइड फोन। मोस्टली हम सबके पास एक एंड्रॉइड फोन होता है। वैसे तो AVD यानी कि एंड्रॉइड वर्चुअल डिवाइस से भी काम हो जाता है। AVD मीन्स हमारी स्क्रीन पर एक फोन शो होता है जिससे हम अपना ऐप टेस्ट कर सकते हैं। हमें आइडिया मिलता है कि वो एक्चुअल फोन पर कैसे work करेगा। लेकिन अगर एक्सपर्ट डेवलपर्स की माने तो एक एक्चुअल एंड्रॉइड फोन को यूज करना बेटर होता है। अगर आपके पास एंड्रॉइड फोन नहीं है तो आप AVD से भी काम कर सकते हैं। नंबर थ्री, अब नेक्स्ट है SSD which is not compulsory, लेकिन अगर आपके लिए अफोर्डेबल है तो आप जरूर लगा लीजिए। इससे आपका परफॉर्मेंस काफी स्पीड अप हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपकी लैपटॉप की रैम थोड़ी कम हो या आप SSD ना यूज करें तो work नहीं हो सकता। काफी लोग बेयर मिनिमम रिसोर्सेज से भी स्टार्ट करते हैं, पर अगर पॉसिबल हो तो इन सब चीजों को जरूर कंसिडर करें। इससे आपकी लर्निंग थोड़ी स्मूथ होगी। नाउ दोस्तों, हम आपको वो free courses सजेस्ट करेंगे जिनका फुल यूज आप कर सकते हैं। ये हिंदी courses हैं, सो हमें समझने में काफी आसानी होगी। आपको without spending a single penny Android development सीखने को मिलेगा। Let's see what our first course is. Free courses on Android development. Number one, Code with Harry. ये एक फ्री यूट्यूब कोर्स है created by the channel Code with Harry. ये coding, Android development and related areas में काफी वेल नोन यूट्यूब चैनल है। हम जो कोर्स रेकमेंड कर रहे हैं वो है Android development tutorial for beginners in Hindi. यहाँ स्टार्ट टू एंड पूरा Android development कवर किया गया है, जिसके बाद आप आसानी से वैरायटी ऑफ एप्स बना सकते हैं। ऑल्सो प्रोजेक्ट्स पर work karna start कर सकते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट 12 आवर्स का वीडियो कोर्स है। इसमें अपना पहला ऐप क्रिएट करने से लेकर Android development से अर्न कैसे करें सब कुछ कवर किया गया है। ऑल थ्रू द कोर्स हर चैप्टर के बाद प्रैक्टिस सेट भी ऐड किए गए हैं। ऑल्सो फ्री नोट्स प्रोवाइड किए गए हैं जिसमें सोर्स कोड और ढेर सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है। सो इस फ्री यूट्यूब कोर्स को आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। Number two, learn one. Next free course है basic Android course provided by learn one. ये भी एक हिंदी कोर्स है जो बिगनर्स के लिए परफेक्टली सूटेबल है।
इस कोर्स से आप Android development के बारे में अपना फाउंडेशनल नॉलेज स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये कोर्स 4.2 स्टार्स पर स्टैंड कर रहा है based on the reviews of 520 course takers. इस कोर्स को कंप्लीट करने पर आप बेसिक एंड्रॉइड ऐप्स बना पाएंगे। अगर कंटेंट्स देखें तो हर बेसिक टॉपिक पर डेडिकेटेड सेक्शंस हैं, प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस दी गई हैं और प्रोजेक्ट्स भी इंक्लूडेड हैं। सो, हर वीडियो के बाद आप अपनी लर्निंग्स को अप्लाई और टेस्ट कर पाएंगे। बेस्ट बात यह है कि इस कोर्स में आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलती है। दैट मीन्स आप कभी भी जाकर इसके कंटेंट्स रेफर कर पाएंगे। सो, ये फ्री हिंदी कोर्स भी हमारी टॉप थ्री रिकमेंडेशंस में है। Number three, Edubull Android Studio Hindi. हमारा नेक्स्ट फ्री हिंदी कोर्स है एंड्रॉइड स्टूडियो इन हिंदी। ये एक काफी in depth and detailed course है जहां आपको एंड्रॉइड स्टूडियो से रिलेटेड सब कुछ सीखने को मिलेगा। इसे एडुबुल डॉट कॉम प्रोवाइड कर रहे हैं। हमारे पास Android development सीखने के लिए एंड्रॉइड स्टूडियो का नॉलेज बहुत ज्यादा क्रूशियल है। सो, अगर आप इस स्किल को मास्टर करना चाहते हैं तो ये कोर्स जरूर कंसिडर कर सकते हैं। ये एक फुल हिंदी कोर्स है जो एड्यूबुल पर साइन अप करके आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। इसमें टोटल 29 वीडियो लेक्चर्स हैं। इस कोर्स के एंड तक आप एंड्रॉइड स्टूडियो के बारे में सब कुछ सीख जाएंगे, major and minor topics included. तीनों courses के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने Android Developer बनने के लिए सारी मेजर एस्पेक्ट्स कवर की। आपको क्या-क्या सीखना होगा टू स्टार्ट ऑफ और उसके साथ साथ थ्री फ्री हिंदी courses भी रेकमेंड किए हैं। दोस्तों ये सब मिनिमम रिक्वायरमेंट्स हैं। बड़े-बड़े Android डेवलपर्स भी हर टूल्स हर टॉपिक के बारे में नहीं जानते। Android development एक एवर इवॉल्विंग फील्ड है, सो हर डेवलपर को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी एंड ट्रेंड्स के हिसाब से नई चीजें सीखनी होती हैं। तो जैसे जैसे आप वर्क करेंगे आप खुद ही नया और एडवांस्ड सीखने की नीड फील करेंगे। वी होप कि आपको इस वीडियो का कंटेंट पसंद आया हो। अपनी फील्ड से रिलेटेड Free Courses और वेबिनार्स की अपडेट्स के लिए आप हमारे Skillsiya टेलीग्राम चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और उन सभी से शेयर करें जो Android development सीखना चाहते हैं। फॉर एनी क्वेश्चंस आप कमेंट बॉक्स में हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and thanks for watching.